का एक बहुत बड़ा योगदान है। योग गुरु जो हमारे देश में बहुत बड़े बड़े हुए हैं, हम जैसे लोग
जैसे आपने कहा प्रधानमंत्री का बहुत बड़ा योगदान है, तो 2014 में प्रधानमंत्री ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की प्रस्ताव रखा था और वो वहाँ से हाँ मंजूर हो गया।
पंद्रह जी पंद्रह में।
15 में योग दिवस भी 21 जून को पहली बार मनाया गया।
जी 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 जी
तो उसके बाद से लेके यानी कि 2015 से लेके अब 2023 में हम योग दिवस मना रहे हैं, तो कितना फ़र्क आपको देखने को मिला, प्रयासों में कितना फ़र्क देखने को मिला, क्या-क्या आपने महसूस किया अंतर?
जी जी। मैं देख रहा हूँ कि मैं जहाँ तक महसूस करने की बात है तो मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी ज़्यादा लोगों में जागरूकता काफ़ी काफ़ी आई है। और किसी भी मिशन को आप देखिए कि जब उसको हम विस्तारवाद की ओर ले जाना चाहते हैं, उसको एक परवान की ओर हम जब लेना ले जाना चाहते हैं, जब हम उसको एक परिपूर्ण मतलब पूर्णता जब कंप्लीट किसी भी चीज़ को हम ले जाना चाहते हैं तो वो कैसे संभव हो सकता है जब हम जागरूकता लाएं। तो आप देखिए प्रधानमंत्री का आह्वान आज पूरी दुनिया ने अपनाया है और आज आप पूरी दुनिया में सभी लोगों को आप देख सकते हैं कि उन लोगों ने योग को अपनाया है। लेकिन योग को अपनाने का आज देखिए तो एक और इसके पीछे मैं कारण समझ सकता हूँ कि लोग जो है बीमारी से काफ़ी ज़्यादा ग्रसित हैं। आप मानसिक कोरोना काल के दौरान हम सब ने देखा खास करके कि कोरोना काल के बाद मानसिक अवसाद से लोग जीने लगे, उसमें योग का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिखने को मिलता है। जब शरीर मन और स्वस्थ कहा जाता है योग गह कर्मसु कौशलम, तो कर्म की कुशलता कब संभव है? कर्म की कुशलता तभी संभव है जब शरीर मन और बुद्धि का विकास हो। और योग शरीर के हर एक अंग को स्वस्थ रखने का एक अद्भुत विज्ञान है, जैसा कि हम जानते हैं। और इसका हम देखिए कि आज समाज में भी देख रहे हैं कि लोग काफ़ी ज़्यादा, जब मैंने कुछ लोगों को अभी कुछ देर पहले जब मैंने उनको ट्वेंटी फर्स्ट जून के लिए मैंने न्योता दिया तो तुरंत उन्होंने स्वीकार किया, बोला कि नहीं हम आएंगे। और कल देखिए आज आज है ट्वेंटी फर्स्ट जून को पूरी दुनिया योगमय हो जाएगी। और पूरी दुनिया योगमय, आप देखिए ट्वेंटी फर्स्ट जून एक दिन विशेष दिन है, लेकिन हर दिन लोग आज योग को अपना रहे हैं, हर दिन लोग योग को कर रहे हैं। लेकिन करने का कारण हम सब जानते हैं कि आज देखिए बहुत सारी जो बीमारी है, तो बीमारी से भी आप बिना आ, कुछ लाग लपेट के, ना तो इसमें आप किसी इंस्ट्रूमेंट को, जिम तो है नहीं कि जिसमें आप इंस्ट्रूमेंट को कोई यूज़ करना पड़े, कोई महंगी मशीनरी आपको इसके लिए खरीदनी पड़ेगी।
सर जिम से मुझे याद आया कि कुछ आज की जो युवा पीढ़ी है वो कहती है कि योग करने का अगर वक्त नहीं है तो आप बड़े आराम से मतलब जिम कर सकते हैं, टहल सकते हैं, चल सकते हैं थोड़ा सा, तो उससे भी आपको बीमारियों से काफ़ी निजात मिलेगा और योग के बराबर काम करेगा।
जी जी जी
क्या अगर आपके पास वक्त नहीं है, वक्त की कमी है, या फिर आप रेगुलर ऑफिस आते जाते हैं, तो योग का जो स्थान है वो ये टहलना या फिर जिम ले सकती है?
जी जी, योग की महत्ता को हम थोड़ा दूसरे रूप में देखेंगे, क्योंकि हम तो जैसा कि मैंने कहा, शरीर, मन और बुद्धि, इन तीनों का विकास, और इन तीनों का जब विकास हो जाता है तो व्यक्ति का आत्मिक विकास हो जाता है। पर्सनालिटी की डेवलपमेंट की बात करते हैं तो जिम में कोई व्यक्तित्व का विकास संभव नहीं होता है, और आप योग में देखेंगे तो व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास होता है, होल पर्सनालिटी डेवलपमेंट होता है। तो वो जिम में संभव, जिम में आप जाते हैं तो मसल्स को आप तैयार कर सकते हैं, लेकिन आप मन को कैसे तैयार करेंगे? मन जो कि शरीर को संचालित करता है। आप हृदय जो है, आज के समय में आपने सुना होगा कि जिम करते करते लोगों का हार्ट अटैक हो गया।
हार्ट अटैक।
तो ये चीज़ें संभव क्यों है? क्योंकि आप देखेंगे जिम में आप जाते हैं तो श्वास प्रश्वास की जो, मैं उसके अगेंस्ट नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मैं कहना चाह रहा हूँ कि योग को जब अपनाते हैं आप, तो आप देखिए श्वास प्रश्वास की जो क्रिया है उस पर काफ़ी ज़्यादा आप उसका कंट्रोल रहता है, नियंत्रण रहता है। और योग क्या कहता है कि चित्त की मलिनताओं का दूर हो जाना ही योग है। और जब चित्त की मलिनता दूर हो जाती है तो मानसिक अवसाद भी अपने आप दूर हो जाता है। योग चित्त वृत्ति निरोधा। तो अथ योग, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि
मतलब शांति से एक क्रिया है करने वाली कि आप शांत स्वभाव से भी कर सकते हैं। जैसे जिम में कई जगह अग्रेशन होता है, लोगों ने बताया कि कई बार एक्साइटमेंट के ज़रिए एक्साइटमेंट की वजह से भी हार्ट अटैक आता है।
जी हाँ, बहुत ज़्यादा, बिल्कुल।
तो क्या योगासन में भी कोई ऐसे आसन या फिर ऐसे अभ्यास है जिसकी वजह से ऐसे एक्साइटमेंट हो सकती है और उससे भी हार्ट अटैक के चांसेस हो सकते हैं?
देखिए, जैसा कि मैंने आपको कहा, बहुत सारे योगाभ्यास अभी मैंने कुछ देर पहले किए, तो आ, कुछ देर पहले आपने देखा योगाभ्यास किए, बहुत सारे योगाभ्यास ऐसे हैं, इसमें आप कहीं से भी कोई रिग्रेस एक्सरसाइज नहीं है, क्योंकि योग अभ्यास तो है नहीं, योग जीवन जीने की कला है। तो जीवन जीने की कला को आप देखें तो बहुत ही सुलभ तरीके से, आसानी से आप अच्छे तरीके से कर सकते हैं। और उसमें आप क्या देखेंगे, डिसिप्लिन देखेंगे। जैसा कि हम कहते हैं अथ योगानुशासनम, यानी कि योग की शुरुआत कैसे होती है, अनुशासन से होती है। अनुशासन खलु धर्म साधनम, यानी कि अनुशासन वह है जिससे सारे धर्म सज जाते हैं। आज धर्म की बहुत सारे चीज़ें होती हैं, बातें होती हैं। योग क्या है? योग करना भी एक तरह का धर्म, धर्म धार्यते इति धर्मा, यानी कि धर्म को धारण किया जाए। योग को क्या है, अपनाने की ज़रूरत है, धारण करने की ज़रूरत है, आत्मसात करने की ज़रूरत है। इन सब चीज़ों को जब हम कहते हैं तो yoga is a means of harmonizing body, mind and emotion. It works all aspects of the person, physical, mental, emotional and spiritual development. जब हम भावनाओं की बात करें, क्योंकि आप देखिए ना, बच्चे जो हैं एग्रेशन में आते हैं, वो जिम जाते हैं तो मसल्स बनाने के लिए जाते हैं, वो चाहते हैं कि बहुत जल्द, लेकिन भावनाएं कहाँ नियंत्रण में आएंगी? जब भावनाएं आपकी नियंत्रण में आ जाती है तो फिर इसका आप देखेंगे कि आपकी पढ़ाई में, आपकी एकाग्रता में, मानसिक जो तनाव है उसको दूर करने में, तनावहीनता को दूर करने में, ये सब चीज़ें में फिर स्वतः ही काम करने लगती है।
देखिए वो एक कहावत है ना, देर आए दुरुस्त आए। तो आजकल युवा कहते हैं कि बच एक टाइम होता, मतलब ऐसे 40 साल के जो लोग हैं, 40-50 साल की उम्र के जो लोग हैं, वो कहते हैं कि हम एक टाइम पे अगर yoga शुरू कर लेते तो ठीक होता, हम 18-19 साल के होते तो कर लेते तब ठीक रहता, अब क्या yoga करें। तो कुछ ऐसा भी है कि एक उम्र के साथ ही आप yoga को अपना सकते हैं, ज़्यादा उम्र अगर आपकी हो गई तो आप yoga को नहीं अपना सकते हैं, उसे मुश्किल होगी अपनाने में।
जी। जी जी। जैसा कि हम जाते हैं, हम लोग जो भारतीय हैं ऋषि परंपराओं को काफ़ी ज़्यादा विश्वास कर, हम लोग महर्षि पतंजलि को, जैसा कि हम जानते हैं महर्षि पतंजलि ने अष्टांग योग को दिया और अष्टांग योग में मैं देखता हूँ और बहुत सारे योगिक जो क्रियाएं हैं उसमें कोई ये नहीं है कि ये बच्चे नहीं कर सकते हैं, बूढ़े नहीं कर सकते हैं, सबका एक है कि एक आप देखिए एक रूपता उसमें है, एक दिया हुआ है कि सेट है कि हाँ बच्चे, बूढ़े, महिलाएं, सब के सब, सारे के सारे वर्ग जो हैं कर सकते हैं।
योग करने की भी उम्र नहीं है।
हाँ, लेकिन अपितु उसमें प्रिकॉशंस ज़रूर हैं, सावधानियाँ ज़रूर हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं precaution is better than cure, तो क्योर होने के लिए प्रिकॉशंस को यदि हम साथ में लेते हैं योग में तो देखते हैं उसका स्वतः लाभ मिले, और लाभ जो है भी मिलता है तो आप देखें बहुत पूर्ण रूपेण मिलता है। वो लाभ क्या करता है कि आपके, जैसा कि मैंने कहा कि व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास, अब्दुल कलाम देखने में बहुत सुंदर नहीं थे लेकिन उनसे बड़ा व्यक्तित्व मैं नहीं मानता हूँ, उनको मैं आदर्श मानता हूँ। तो क्या वो उन्होंने योग को नहीं, आज देखिए पूरी दुनिया, आप जितने भी बड़े बड़े सेलिब्रिटी आप देखिए, क्योंकि अब आप देखिए जैसे मैं कहा जाता है deep less supply of oxygen is the main cause of all disease, ये बहुत सारे रिसर्च करते हैं, हॉकिंस हॉस्पिटल ने इस बात को माना है, रिसर्च में इस ऐसा पाया है। लेकिन हम जब डीप ब्रीदिंग करते हैं, प्राणायाम करते हैं, तो हम देखते हैं कि हमारा प्राणायाम यानी कि श्वसन शक्ति का विस्तार करना, और बच्चे यदि छोटे-छोटे बच्चे जिनका आप देखिए कि मानसिक संतुलन नहीं अच्छा होता है, लेकिन मानसिक संतुलन को प्रगाढ़ बनाने के लिए यदि प्राणायाम का अभ्यास करें बच्चे, तो आप देखेंगे अब जैसे बड़े हुए हैं, बड़े बुजुर्ग लोग हैं, उनकी आप देखें याददाश्त क्षमता में धीरे-धीरे उम्र बढ़ती जाती है तो कम होती जाती है, लेकिन प्राणायाम का ध्यान का अभ्यास करें तो फिर तो इसीलिए कहा जाता है कि सारे वर्ग को मिला करके, इसीलिए तो कहा, इसमें कहा जाता है योग यानी कि जुड़ना, मतलब सारे वर्ग को जोड़ लेता है।
वो बढ़ती है। तो ये कहना गलत नहीं होगा, मतलब ये तो वही बात होगी कि प्यार की कोई उम्र नहीं होती, ऐसे योग की भी कोई उम्र नहीं होती, आप किसी भी उम्र में किसी भी एज में आप योग को अपना सकते हैं।
जी, वैसे योग की कोई
तो वहीं और लोगों से बात करेंगे, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं जो रोज़ आपके साथ शायद अभ्यास करते हैं, तो इन बच्चों से भी कुछ बात करेंगे ना, कैसा लगता है रोज़ अभ्यास करना और क्या क्या इनके जीवन में इस योग को अपनाने के बाद बदलाव आए हैं।
जी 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 बिल्कुल।
आप रोज रोज करते हैं योगासन?
यस।
तो क्या क्या बदलाव आपको महसूस हुए अब तक?
मेरी बॉडी में शारीरिक विकास हुआ है, मेरी हेल्थ अच्छी हुई है और मेरे अकॉर्डिंग दुनिया के हर इंसान को yoga करनी चाहिए क्योंकि इससे उनकी हेल्थ ही बढ़ेगी, कुछ उनका नुकसान नहीं होगा।
अच्छा, आपको लगता है कि मेंटल हेल्थ पे भी ये वर्क करता है?
यस।
किस तरीके से?
जैसे हम अपने मेंटल हेल्थ पे कंट्रोल कर सकते हैं। आजकल के बच्चे बहुत ज़्यादा गेम खेलते हैं, उसकी वजह से अगर हम योग करेंगे, ध्यान लगाएंगे तो हम गेम ज़्यादा गेम खेलने से बच सकते हैं।
जी।
फोकस कर
तो रेगुलर आप कितनी देर योग करते हैं?
रेगुलर आधे घंटे एक घंटे योग करते हैं।
आधा एक घंटा रोज योग करते हैं। और कौन कौन है यहाँ पे जो रोज योगासन करता है, उसको सारे मतलब आसन आते हैं योग के? आप भी रोज योग करते हैं, आपको क्या क्या फ़र्क लगता है?
यस मैम। मैम मेरी अग्रता, आत्मशक्ति और आत्मबल बढ़ चुका है मैम।
अच्छा, और
और मैम मेरी बुद्धि में बदलाव आया है मैम, जल्दी चीज़ें याद हो जाती है। और मैम लाइक जैसे मुझे स्ट्रेस होता है तो फिर मैं मेडिटेशन करता हूँ जिससे मेरी लाइक मुझे कामनेस मिलती
सोच लो तक सोच।
तो मेडिटेशन में क्या करना होता है, मतलब कितनी देर तक आपको ध्यान लगाने की ज़रूरत है जिससे आपको लगता है कि नहीं अब आपका दिमाग कंट्रोल में है?
है। Ma'am five to ten minutes is okay.
Five to ten minutes enough.
Yes ma'am.
आप भी रोज़ करते हैं? आपको क्या क्या बदलाव?